सदी के महानायक अमिताब बच्चन और रेखा कोलेकर फिल्मी गल्यारों में तवाम तरह की बाते कही गई हैं। इनके प्यार के किस्ते अक्सर सुनने पढ़ने को मिलते ही हैं। रेखा ने कई बार बिगबी से प्यार का इजहार करने को सोचा लेकिन फिर विवादों के कारण उन्होंने चुप पिसाद ले। कहा जाता है कि रेखा आज तक अमिताब बच्चन को भुलाने में नाकामयाब रही हैं। जब भी मौका मिलता है वो बिगबी की तारिफ करने से नहीं चुकती हैं। रेखा ने अपने बहुत से इंटरव्यू में बार बार अमिताब का नाम लिया और उनके साथ अपनी रिष्टे को कबूल भी किया। लेकिन बिगबी की तरफ से कभी इन बातों पर कोई टिपड़ी नहीं की गए। यहां तक कि वो हमेशा रेखा के साथ अपने कतित संबंदों को नकारते ही रहे। कहते हैं रेखा और अमिताब के मलाकात पहली बार, 1976 में आई फिल्म दो अंजाने के सेट पर हुई थी। अमिताब सूपरस्टार बन चुके थे और जयसी शादी भी हो चुकी थी। लेकिन रेखा को कोई खास पहचान नहीं मिली थी। वहीं फिल्म के शूटिंग शुरू होने के साथ साथ इन दोनों की कुप चुप प्रेम कहानी भी शुरू हो गए। फिल्म हिट रही और इनकी जोड़ी इतनी पसंद की गए कि इन्हें सुहाग मुकदर का सिकंदर और राम बल राम जैसी कई और फिल्मों में साथ में ओफर मिला। माना जाता है कि ये दोनों रेखा के एक दोस की बंगले पर ही मिला करते थे। लेकिन इनका प्यार सबके सामने तब खुल कर आया जब फिल्म गंगा की सौगंत की समय एक को आक्टर ने रेखा के साथ बत्तिमीजी कर दी थी और फिर अमिताब अपना आपक हो बैटे थे। खबरें ये भी ओड़ी थी कि इन दोनों ने कुपचुप तरीके से शाधी भी कर ली है। साथ में काम करती वक्त क्या आपको ऐसा भी लगा कि आपको मिताब बच्चन से इश्क हो गया। आपकी नहीं रुकी इस इंटर्वी में उन्होंने आगे कहा मेरा खभी उनके साथ कोई परसनल रिलेशन्शिप नहीं रहा और यही सच है। सिम्मी के साथ इस बाचीत में उन्होंने साफ कहा कि वो अमिताब की तरफ आकरशित थी और एक फैन की तरह उनसे महबत करती थी। अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें चाहे बॉलिवुड और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिबिटीज की डेटिंग फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कॉंट्रोवर्सीज हर वीडियो मिलेगा E24 पर तो फिर धमाकेदार इंटेटेंडमेंट के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है E24